यदि आप भी मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो आपके मैथ में ऑब्जेक्टिव प्रश्न का रोल आप जानते हैं, 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपको बनाना है, 100 पूछे जाएंगे। तो हम लोग एक टारगेट लेकर चले हैं कि आपके पास मात्र 15 प्ले लिस्ट हो, अर्थात कि 15 वीडियोस हो 15 चैप्टर का, चैप्टर रियल नंबर से लेकर प्रायिकता तक, और उसमें से ही ऑब्जेक्टिव प्रश्न एग्जाम है, ताकि अपने को जैसे ही एग्जाम देने जाना है या अभी से नोट्स बनाना है तो ये सभी वीडियोस देखकर मैं चैप्टर वाइज नोट बना नोट्स बना सकता हूं, और एग्जाम के समय वही पंद्रह वीडियोज में देखकर और सीधे एग्जाम में जाऊं और जो भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न पचास मुझसे बन जाए। तो इस टारगेट से हम लोग ऑब्जेक्टिव प्रश्न लगातार पढ़ रहे हैं, और पीछे मैं आपको चैप्टर वन अर्थात कि रियल नंबर और चैप्टर दो अर्थात कि बहुपद के ऑब्जेक्टिव प्रश्न सिखा चुका हूं। आज हम लोग आपके तीसरे चैप्टर अर्थात कि जिसका नाम है Do char wale raikhik samikaran yugm, उससे महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा करेंगे। जितने टाइप का मैं प्रश्न बता दे रहा हूं, आप विश्वास कीजिए कि इतना टाइप का अगर प्रश्न आप बार बार अभ्यास करके एग्जाम में जाएंगे तो इससे बाहर तीसरे नंबर चैप्टर से कोई प्रश्न नहीं आएगा, चाहे कुछ दिन बाद आपका जो प्रथम सावधिक एग्जाम शुरू हो रहा है या द्वितीय सावधिक परीक्षा या सेंटअप एग्जाम या हो फाइनल बोर्ड एग्जाम। तो ध्यान से आप भी पेन कॉपी लेकर एक एक प्रश्न का अभ्यास कीजिए। जब भी आप क्लास को देखें आपको एक एक प्रश्न सॉल्व करना है और आंसर देना है। चलिए शुरुआत करते हैं। मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 में इसी रूप में प्रश्न पत्र देखने को मिलेगा। मैथ का ओरिजिनल फीलिंग लाने के लिए इस तरह प्रश्न तैयार किया गया, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में जिस तरह एग्जाम में प्रश्न आएंगे। ध्यान से समझते हैं, तीसरे चैप्टर से प्रश्न होगा। पूरा यहाँ पे इंस्ट्रक्शन है, हम लोग इंस्ट्रक्शन की चर्चा भी नहीं करेंगे क्योंकि पीछे हम लोग इंस्ट्रक्शन की चर्चा कर चुके हैं। ये आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पे पूरा इंस्ट्रक्शन बताया जा रहा है, कितना मार्क्स का कितना प्रश्न पूछा जाएगा। मैं बताया कि 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे, 50 का जवाब देना है, मात्र 15 वीडियो क्लास इस चैनल पे आपको दिया जाएगा। पीछे के दो चैप्टर का क्लासेज आप नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन में या प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप देख लीजिएगा, दोनों चैप्टर्स में तमाम प्रश्न आपको करा चुका हूं ऑब्जेक्टिव। अब यहां पे आगे की हम लोग बढ़े अर्थात कि तीसरे चैप्टर की प्रश्न की चर्चा करें। देखिए ऑब्जेक्टिव प्रश्न अगर आप जल्दी से सॉल्व करना चाहते हैं और चाहते हैं कि पचास में पचास आपका आए ऑब्जेक्टिव में, तो इसके लिए दो बात आपको बस ध्यान रखना है। पहला प्रैक्टिस, कि प्रैक्टिस आपके सामने हर एक तरह के प्रश्न का होना चाहिए, और दूसरा कि फॉर्मूला अर्थात कि सूत्र, जो भी चैप्टर आप पढ़ते हैं आप जानते हैं उससे पहले उसका थ्योरी वगैरह होता है, उसको ध्यान से आपको समझ के रखना है, तभी आप ऑब्जेक्टिव प्रश्न सॉल्व कर पाएंगे। तो तीसरे चैप्टर में जो भी थ्योरीज है, जैसे कि कब बताएंगे कैसा हल होता है, ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू का तुलना करके, प्रतिस्थापन, विलोपन, व्रजगुणन क्या होता है, तो इसकी चर्चा मैं ए आर जॉब पोर्टल जो यूट्यूब चैनल पे चैनल है हम लोग का, वहां पे हम लोग कर चुके हैं, तो वहां पे जाकर आप डिटेल में समझ सकते हैं। चलिए थोड़ा सा मैं बता दे रहा हूं कि कौन कौन सा थ्योरी की इसमें आवश्यकता पड़ेगा। तो ये वाला अगर आप समझे हैं, जो हम लोग काफी ध्यान से मैं आपको समझाया था, अगर आप उस चैनल पर भी क्लासेस करते होंगे तो कि यहाँ पे ए वन बटा ए टू जब बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू, तो आलेख रेखाएं प्रतिच्छेदी होती है और केवल एक हल होता है और समीकरण युग्म संगत होते हैं। समीकरण युग्म क्या होता है? संगत होता है। तो अब समझिए आप आसानी से तीसरे चैप्टर के आधा ऑब्जेक्टिव प्रश्न ये इसी कॉन्सेप्ट से आएगा, यहां से आप सॉल्व कर ले मिलेंगे। मात्र तीन कॉन्सेप्ट है, रिवीजन कर लीजिए, आगे यूज पड़ेगा। ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू। अच्छा ए वन ए टू क्या होता है, आपके मन में ये प्रश्न आ सकता है। तो जो भी समीकरण दो चर वाले raikhik samikaran yugm है, अर्थात कि दो चर एक्स वाई में दो युग्म मतलब पेयर दो समीकरण दिया रहेगा, तो जो समीकरण एक में एक्स का गुणांक रहेगा वो ए वन होता है, और जो समीकरण दो में एक्स का गुणांक होगा ए टू, जो समीकरण एक में वाई का गुणांक मतलब वाई के पहले होगा वो बी वन, और जो समीकरण दो में वाई का पहले होगा वो बी टू, जो समीकरण एक में अचर होगा कांस्टेंट होगा वो सी वन, और जो आपके समीकरण दो का कांस्टेंट होगा वो सी टू। इसी की तुलना करके बिना सॉल्व किए हम बता देते हैं, बिना ग्राफ खींचे हम बताते हैं कि आलेख रेखाएं कैसी होगी, समीकरण युग्म कैसा होगा और उसके कितने हल होंगे। अगर ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू आएगा तो हम लोग बताएंगे कि आलेख रेखाएं प्रतिच्छेदी होगी और उसका एक हल होगा और समीकरण युग्म संगत होगा। अगर ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर है सी वन बटा सी टू, तीनों बराबर आ जाए तो हम कहेंगे आलेख रेखाएं संपाती होगी और समीकरण युग्म के अनेक हल होंगे, अपरिमित रूप से अनेक हल, और समीकरण युग्म संगत हो जाएगा। ठीक है, इसमें भी क्या आता है संगत, ये समझ के रखेंगे। और यहां पे अगर तीनों दो बराबर आए और तीसरा बराबर नहीं आए तब कहते हैं कि आलेख रेखाएं समानांतर है और उसका कोई हल नहीं है। ठीक है, ये आपको समझ के रखना है। और आगे आपको और आवश्यकता पड़ेगा ऑब्जेक्टिव में कि raikhik samikaran yugm को हम लोग बीजगणितीय विधि से हल, ये सभी था ग्राफीय विधि में उसका आवश्यकता था, बीजगणितीय विधि से कैसे निकालेंगे, अर्थात कि जैसे बीजगणितीय विधि में आप पढ़े होंगे प्रतिस्थापन विधि, कोई भी एक विधि से आप हल निकालना जानते हैं तब आप ऑब्जेक्टिव प्रश्न सॉल्व कर लेंगे। या विलोपन विधि आप पढ़े होंगे, ठीक है, या वज्रगुणन विधि आप पढ़े होंगे, तो किसी भी एक विधि से आपको हल निकालना आना चाहिए। और जो भी आलेख रेखाओं की चर्चा हो रहा था मैं यहीं पे पूरा कॉन्सेप्ट समझा दे रहा हूं ताकि आगे जो हम लोग सीधे चर्चा करेंगे, ठीक है, आपके प्रश्न का, और हम लोग इन सभी कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। जैसे कहेगा आलेख रेखाएं प्रतिच्छेदी है तो इसका मतलब आपको इस तरह समझना है कि आलेख रेखाएं कहीं ना कहीं एक दूसरे को काट रही है, तो इस कंडीशन को बोलते हैं प्रतिच्छेदी। अगर बोले आलेख रेखाएं संपाती है तो इसका मतलब आपको इस तरह समझना है कि एक ही रेखा पर दोनों आलेख रेखाएं हैं तो ये संपाती हो गया। अगर पूछे आलेख रेखाएं समानांतर है मतलब एक दूसरे को कहीं पे भी नहीं काटेंगे, ठीक है, तो ये आपका हो गया अपना, ये हो गया क्या प्रतिच्छेदी, ये समानांतर, ये संपाती। और ये सब बस इतना ही कॉन्सेप्ट अगर आप सीखें तो एक भी प्रश्न आपका तीसरे नंबर से जो भी ऑब्जेक्टिव आएगा गलत नहीं होगा और आज के क्लास से बाहर नहीं आएगा, क्योंकि इतना टाइप का मैं प्रश्न करा दे रहा हूं, बस आपको उसमें अंक वगैरह चेंज हो सकता है एग्जाम में। चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं, ये सभी कॉन्सेप्ट था जिसका यूज करना है। पहला नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है आपसे कि दो raikhik samikaran के लेखा चित्र अर्थात कि आलेख, लेखा चित्र का मतलब आलेख अगर संपाती रेखाएं हैं तो उनके कितने हल होंगे। देखिए प्रश्न पूछा संपाती, अभी मैं बताया कि संपाती रेखा जैसे ही आपके मन में ये बात आना चाहिए कि सर क्या कह रहा है कि एक ही रेखा पर दोनों रेखा है, मतलब कि संपाती है। अब आलेख रेखाएं संपाती कब होती है, तो पीछे मैं अभी रिवीजन करा रहा था कि जब ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू बराबर है सी वन बटा सी टू, तो आलेख रेखाएं संपाती होगी, एक ही पर दोनों रेखा होगा, वैसे ही हम कह देंगे उसके अनगिनत हल होंगे। तो यहाँ पे दिया है अनगिनत तक, बिल्कुल दिया है इन्फिनेटली मेनी सॉल्यूशन। यहाँ पे देखिए तो option C is the right answer of question number one. ठीक है, क्या हो जाएगा ऑप्शन सी। अगर कॉन्सेप्ट सीखे देखिए कितना आसानी से आप एक नंबर अपना कंप्लीट कर लेंगे। चलिए कोई डाउट नहीं, आगे बढ़ते हैं दूसरा नंबर प्रश्न। प्रश्न को पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनाने से पहले प्रश्न को ध्यान से समझना चाहिए, उसके बाद सॉल्व करना चाहिए। देखिए अब दूसरा नंबर प्रश्न, प्रश्न को पहले पढ़ते हैं। क्या कह रहा है कि समीकरण इतना और इतना के आलेख रेखाएं किस प्रकार की सरल रेखा होगी। मतलब ये दो चर वाले raikhik samikaran yugm दिया गया है, इसका बोल रहा है कि हम ग्राफ खींचेंगे, आलेख खींचेंगे तो किस तरह की रेखाएं प्राप्त होगी। तो रेखाएं तीन ही प्राप्त होगा, नहीं तो प्रतिच्छेदी, नहीं तो संपाती, नहीं तो समानांतर। अब कैसे बिना ग्राफ खींचे बताएंगे, तो A one A two B one B two C one C two के तुलना करके चलिए निकालते हैं। अब आपसे मैं प्रश्न पूछूं कि सर बताएंगे ए वन बटा ए टू क्या होगा, तो आपका अगर ध्यान होगा क्लास में तो अभी मैं बता रहा था कि अगर दो समीकरण दिया रहे, ए अपना है समीकरण एक, ए अपना है समीकरण दो, तो समीकरण एक में जो एक्स का गुणांक है वो ए वन, तो क्या गुणांक है सर दो, तो दो हो जाएगा। ठीक है, ए टू तो जो समीकरण दो में x का गुणांक है क्या है बारह, कटा देते हैं एक बटा छह, ए वन बटा ए टू आ गया एक बटा छह। अब मैं फिर आपसे पूछ रहा हूं कि बी वन बटा बी टू बताइए, ठीक है, बी वन बटा बी टू। अब आप क्या कहेंगे कि जो सर समीकरण एक में y का गुणांक है कितना है, y के पहले कुछ नहीं है तो माइनस वन है तो माइनस वन, और b2 तो जो समीकरण दो में y का गुणांक है क्या है, तो यहां पे सात है तो सात हो जाएगा, ये कटेगा नहीं कटेगा। अब यहां पे हमने क्या देखा कंडीशन कि चूंकि यहां पे मैं लिख दे रहा हूं, यहां पे देखिएगा, चूंकि ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू, इसलिए आलेख रेखाएं प्रतिच्छेदी होगी और समीकरण युग्म का यूनिक सॉल्यूशन सिर्फ अद्वितीय हल केवल एक और एक हल होंगे। पूछा था आलेख रेखाएं क्या कह देंगे सर, प्रतिच्छेदी होगी। Option C is the right answer of question number two. हम आप समझ रहे हैं क्लियर। देखिए सिर्फ ए वन ए टू पे बेस्ट प्रश्न आएगा और एग्जाम में क्या करेगा, यहाँ पे बारह है तो सात देगा, सात है तो बारह देगा, बस बाकी सब लैंग्वेज वगैरह यही रहेगा। ध्यान से अंत तक समझ लीजिए। तीसरे चैप्टर का भी खेल खत्म, दो चैप्टर का की हम लोग पूरे ऑब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा कर चुके हैं। पहले चैप्टर से काफी प्रश्न मैं आपको कराया हूं, दूसरे चैप्टर से अब तीसरा, इसी तरह पंद्रह चैप्टर समाप्त कर देंगे, ऑब्जेक्टिव में आपका पचास में पचास सुनिश्चित हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं। कह रहा है आपसे कि यदि इतना और इतना हो तो एक्स वाई का मान बताइए। तो मैं बताया कि दो कॉन्सेप्ट, एक ग्राफ वाला जो समझ रहे थे उसे देखिए प्रश्न आया, और बस दूसरा कॉन्सेप्ट इसी से प्रश्न आया, कहेगा दो समीकरण देगा, कहेगा हल करके बता दीजिए एक्स वाई। अब ऑब्जेक्टिव में आता है तो यहाँ पे छात्र सोचते हैं कि सर किस मेथड से हल करें, हम तो काफी मेथड सीखे हैं, जैसे वज्रगुणन सीखे हैं, प्रतिस्थापन सीखे हैं, विलोपन सीखे हैं। तो ऑब्जेक्टिव का यही बेनिफिट है कि आप किसी भी मेथड से हल कीजिए, आंसर आना चाहिए, ठीक है। तो चलिए मैं विलोपन विधि से हल कर दे रहा हूं। विलोपन विधि से हल करने के लिए x या y का गुणांक बराबर होना चाहिए। हम देख रहे हैं कि कहीं पे भी बराबर नहीं है, तो ये समीकरण एक, ये समीकरण दो, उतना हम लोग लैंग्वेज नहीं लिखेंगे, ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप समझ रहे हैं। कोई भी एक बराबर करें, जैसे मान लीजिए x बराबर करेंगे तो समीकरण एक में चार से गुना करेंगे इसके गुणांक से, आप समझ रहे हैं, और समीकरण दो में तीन से गुना कर देंगे इसके गुणांक से, गुना करके घटा दे रहे हैं, मैं नहीं लिख रहा हूं। अगर अगर यही मैं सब्जेक्टिव प्रश्न बताता तो मैं लिखता कि समीकरण एक में चार से और समीकरण दो में तीन से गुना करके समीकरण एक में से दो को घटाने पर, लेकिन चूंकि ऑब्जेक्टिव है तो सीधे हम लोग सॉल्व करेंगे इसी प्रश्न पत्र पे। अब देखिए इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम में प्रश्न है, तो अगर आप इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे चार से गुना कीजिए तो कहेगा सर चार तिहाई बारह एक्स, फिर इसमें भी चार से चार दूनी आठ वाई, बारह चौका में अड़तालीस, ठीक है, अपना हो गया। फिर यहां से गुना करेंगे तो चार तिहाई बारह एक्स। आप भी जो भी मेथड सीखे होंगे प्रतिस्थापन, विलोपन, वज्रगुणन, जल्दी से बनाकर आंसर कमेंट कर दीजिएगा। अब यहां पे देखिए तीन से फिर गुना कर रहे हैं तो पंद्रह वाई और सोलह तिया में अड़तालीस, घटा रहे हैं सर तो माइनस माइनस है तो प्लस यहाँ पे हो जाएगा माइनस, एक कैंसिल, पंद्रह में से आठ घटा देंगे सर जी सात वाई, और यहाँ पे अड़तालीस में से अड़तालीस गया जीरो, या वाई बराबर जीरो बट्टा में सात बराबर जीरो। अब सीधे वाई आ गया जीरो, ऑप्शन चेक करें तो यहीं पे बस एक y वाला जीरो दिखाई दे रहा है, तो option A is the right answer. लेकिन सर x का भी मान मान लीजिए और सब ऑप्शन में y जीरो हो तब क्या करेंगे, तो x का भी मान निकाल लेंगे। The value of y in equation first और सेकंड, किसी में भी मान रख दीजिए। चलिए मैं फर्स्ट में ही रख दे रहा हूं, तो थ्री एक्स और माइनस टू वाई है, यहां पे देखेंगे माइनस टू वाई तो माइनस दो और y के जगह पर जीरो और बराबर हो गया आपका बारह, ठीक है। अब यहां पे देखिएगा मैं कहीं पे भी सॉल्व करूं, रफ सिर्फ हम लोग कर रहे हैं, या थ्री एक्स बराबर बारह क्योंकि ये तो जीरो हो गया, या x बराबर बारह बट्टा तीन अर्थात कि चार, तो x चार y आपका जीरो, ऑप्शन ए सही उत्तर हो गया। उम्मीद कर रहा हूं आप समझ रहे हैं। बस यही दो कॉन्सेप्ट इसलिए मैं रिवीजन कराया शुरू में, इस छोटी छोटी बात थी शुरू में हम रिवीजन किए, उसी दो कॉन्सेप्ट का यूज करके इस चैप्टर से जो भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न आएगा आसानी से आप सॉल्व करेंगे। और इसी रूप में आप लोग का डिमांड आता है तो पंद्रह चैप्टर का ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम लोग पढ़ लेंगे, इससे बाहर कोई ऑब्जेक्टिव प्रश्न नहीं आएगा। देखिए एग्जाम में इसी तरह प्रश्न आएंगे इंग्लिश और हिंदी माध्यम में। आगे बढ़ते हैं, अगला टाइप प्रश्न, इतना टाइप प्रश्न का अभ्यास कर लीजिए, आपका तीसरा चैप्टर का ऑब्जेक्टिव का टेंशन खत्म। अब कह रहा है आपसे प्रश्न कि ए का मान जिसके लिए समीकरण निकाय इतना का कोई हल नहीं है, ठीक है। ए का वह मान बताइए जिससे इस दोनों समीकरण का कोई हल नहीं है। समीकरण दिया है यहाँ पे देखेंगे, समीकरण एक, यहाँ पे समीकरण दो। अब सर कोई हल कब नहीं होता है, आलेख रेखाएं समानांतर हो, कहीं पे भी नहीं काटे, अर्थात कि कंडीशन क्या होना चाहिए, तो हम लोग पढ़े हैं कि जब ए वन बट्टा ए टू बराबर है बी वन बट्टा बी टू बराबर नहीं है सी वन बट्टा सी टू, तो आलेख रेखाएं समानांतर होगी और कोई हल नहीं होगा। अब अर्थात कि इसका कोई हल नहीं है, मतलब इस कंडीशन को ये फुलफिल कर रहा है समीकरण, तभी तो कह रहा है कोई हल नहीं है। अब ए वन तो जो समीकरण एक में x का गुणांक है क्या है, ए है, ए टू तो जो समीकरण दो में x का गुणांक है दो है, बी वन तो जो समीकरण एक में y का गुणांक है दस, बी टू तो इस जो इसमें y का गुणांक है पांच। अब चूंकि a का मान चाहिए तो इतना ही से मान निकल जाएगा, अगर नहीं निकलता तो इसका भी मान हम लोग पुट करते, लेकिन a का मान चाहिए तो इतना ही से देखिए सॉल्व कर लेंगे। पांच से इसको कटा देंगे, दो ए बराबर तिरछा तिरछे गुना कैंची वाला दो दूनी चार, कहां पे है option D, option D is the right answer of question number four. अब देखिए यहाँ पे चौथे नंबर प्रश्न का हमने आंसर निकाल दिया। तो ऐसे अगर कोई भी कंडीशन दे, मान लीजिए यहाँ पे दिया कोई हल नहीं है, यहाँ पे ए दिया एग्जाम में, यहाँ पे यहाँ पे दे देगा पी, यहाँ पे दे देगा आर, और जो भी कंडीशन दे प्रतिच्छेदी पूछे, आगे हम लोग ऐसा सभी प्रश्न के अभ्यास करेंगे तो इसी हिसाब से आप सॉल्व कर सकते हो। ऑप्शन डी फिलहाल आंसर हो गया। क्लियर, उम्मीद कर रहा हूं आप समझ रहे हैं। जो भी प्रश्न पे डाउट हो कमेंट बॉक्स इसीलिए आप पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए पांचवा नंबर प्रश्न आपसे क्या कह रहा है कि समीकरण युग्म इतना और इतना के हल हैं। अब आपके लिए होमवर्क के लिए प्रश्न हो गया, क्योंकि अभी हम लोग पीछे मैं आपको सॉल्व करके दिखाया कि इसके क्या हल होंगे। आप जो मेथड आपको आता हो, वज्रगुणन, विलोपन, प्रतिस्थापन, जिससे आप जल्दी बना ले, जल्दी से बनाकर आंसर कमेंट कर देंगे। और जो विद्यार्थी नहीं समझे यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे कि इसका हल है, तो हम चाहे तो यहाँ पे ये समीकरण एक है, ठीक है, और ये समीकरण दो है, तो हम चाहे तो इसको बराबर करने के लिए फिर चार से तीन से गुना कर सकते हैं। लेकिन आपके मन में प्रश्न आएगा कि क्या सर सिर्फ एक्स ही बराबर कर सकते हैं, क्या वाई? कुछ भी मैथ तो यही है कि अगर आप समझे कोई भी बराबर कर दीजिए, बस विलोपन में क्या है कि कहता है विधि कि एक चीज विलुप्त होना चाहिए, एक जो भी चर है एक्स वाई कट जाना चाहिए। तो इसके पहले मैंने एक्स करके दिखाया, चलिए मैं वाई पे भी आपको सॉल्व करके दिखा दे रहा हूं तो आपके, ताकि आपके मन में कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। तो मैं कहूंगा कि समीकरण एक वाई को मैं बराबर कराऊं तो यहाँ पे दो है तीन है, तो इसमें तीन से गुना कीजिए और समीकरण दो में किससे गुना कीजिएगा, वाई से, तो दो से गुना कर देंगे, ठीक है, तो बराबर हो जाएगा। और यहां और बराबर होगा तो माइनस प्लस देख लेंगे, उसको सीधे जोड़ देंगे। अब चलिए गुना करते हैं, तीन से मैं वाई वाला बराबर कर रहा हूं, यहां पे लिख दे रहा हूं तीन तिरका नौ एक्स, और यहाँ पे तीन से तीन दूनी छह वाई, और प्लस है तो इधर मैं भेज दे रहा हूं तो माइनस तीन तिरका नौ, समझ रहे हैं, ये प्लस था तो इधर मैंने माइनस भेज दिया। इसमें दो से गुना करेंगे सर, चार दूनी आठ एक्स, और फिर दो से गुना करेंगे तो तीन दूनी छह वाई, और यहाँ पे माइनस है तो इधर प्लस, और दो से गुना करेंगे तो सात दूनी चौदह और चार दूनी आठ एक नौ। यहाँ पे देख लीजिए, अब इसको हम लोग जोड़ रहे हैं क्योंकि यहाँ पे ये मैंने बराबर किया है और यहाँ पे प्लस माइनस है तो घटाने की आवश्यकता नहीं, सीधे जोड़ेंगे कट जाएगा, तो ये कट गया। और यहाँ पे देखिए आठ नौ सत्रह एक्स, और यहाँ पे घटाएंगे तो इसमें से नौ घटाना है तो चार कैंसिल, पांच उधर से जाएगा पचासी, या एक्स बराबर पचासी बटा सत्रह, सत्रह पचे पचासी, कहीं पे दिया है एक्स का मान पांच, बिल्कुल दिया है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। वाई का मान तो भी आप निकाल सकते हैं, चलिए हम लोग निकाल दे रहे हैं, फिर वही काम करेंगे, putting the value of x in equation first or second, किसी में रखिए, जैसे पहले में ही हम लोग रखते हैं यहाँ पे, तो इसमें हम लोग मान रख रहे हैं तो थ्री और एक्स के जगह पर five minus two y plus three है, प्लस थ्री बराबर जीरो। अब देखिए यहाँ पे पांच तिहाई पंद्रह और ये प्लस तीन और इधर जाएगा तो माइनस है तो इधर आकर हो गया प्लस टू वाई, या वाई बराबर पंद्रह तीन अठारह बटा दो अर्थात कि सर नौ, तो वाई नौ और एक्स पांच, कैसे भी बनाएंगे आंसर यही आएगा। तो एक्स को भी आप बराबर कर सकते हैं विलोपन में, वाई को मैंने दोनों दिखा दिया ताकि आपके मन में कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। चलिए ये भी प्रश्न आप समझ चुके हैं, आपका भी आंसर इतना ही आना चाहिए, ध्यान से अंत तक देख लेंगे। इतने टाइप का प्रश्न का अगर अभ्यास कर लेते हैं आप, आप भी आंसर दीजिए बनाकर जब भी आप क्लास को देखें, और कॉपी तैयार कर लीजिए चैप्टर वन का जो मैं कराया हूं, दूसरे चैप्टर, तीसरे, इसी तरह आगे पंद्रह चैप्टर तक हम लोग कर लेंगे। पचास में पचास ऑब्जेक्टिव इसी क्लास से आएगा, मात्र पंद्रह वीडियो क्लास। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है कि समीकरण निकाय इतना तथा इतना का कैसा हल है। ये नहीं कह रहा है कि एक्स वाई का मान निकालिए, सिर्फ कह रहा है कि किस रूप में हल है। तो हल निकालने के लिए ए वन बटा ए टू का मान निकालते हैं, चलिए निकालते हैं ए वन बटा ए टू। अब आप बताएंगे कि इसमें ये समीकरण हमारा एक है और ये समीकरण दो है। अब आप बताइए ए वन कितना है, तो कहिए सर उसी समय मैं बता रहा हूं कि जो एक्स का गुणांक हो समीकरण एक में कुछ नहीं है, इसके पहले देख रहे हैं ना, तो एक है। ए टू तो इसमें जो एक्स का गुणांक है दो, एक बट्टा दो। फिर हम निकालेंगे बी वन बट्टा बी टू, तो बी वन कितना है, तो जो वाई का गुणांक है, इसमें बी टू कितना है, जो वाई का गुणांक है कटा दे रहे हैं, तो ये भी एक बटा दो। अब ये बराबर नहीं आता तो यहीं पर रुकते, लेकिन देखिए एक बटा दो, एक बटा दो बराबर आ गया, तो हमको क्या निकालना होगा, सी वन बटा सी टू, यहां पे मैं निकाल दे रहा हूं सी वन बटा सी टू, तो सी वन कितना है देखिए माइनस आठ है, और सी टू तो ये प्लस सोलह इधर आएगा तो माइनस सोलह हो जाएगा, तो ये भी कटाएंगे तो कितना हो जाएगा एक बट्टा में दो। तो हम लोग कंडीशन क्या देख रहे हैं कि ए वन बट्टा ए टू बराबर है बी वन बट्टा बी टू और ए बराबर है सी वन बट्टा सी टू के। ऐसे ही तीनों बराबर आलेख रेखाएं संपाती और समीकरण yugm के अपरिमित रूप से अनेक हल हो जाते हैं। ठीक है, तो अपरिमित रूप से अनेक हल मतलब अनंत हल, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा छठे नंबर प्रश्न का। उम्मीद कर रहा हूं ध्यान से आप समझ रहे हैं। बस देखिए ए वन बटा ए टू निकालना है, तुलना कर देना है और आंसर आ जाएगा। हर टाइप के प्रश्न के हम लोग अभ्यास कर ले रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, सात नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे ए रहा। कह रहा है प्रश्न आपसे कि यदि समीकरण इतना का एक अद्वितीय हल है तो के का मान बताइए।
अद्वितीय हल है, मतलब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कह रहा है कि एन यूनिक सॉल्यूशन है, ठीक है, अद्वितीय हल। तो अद्वितीय हल कब होता है? तो जब ए वन बट्टा ए टू बराबर नहीं है बी वन बट्टा बी टू, तो आलेख रेखाएं प्रतिच्छेदी होती है और समीकरण yugm के अद्वितीय हल होते हैं। अब चलिए मान पुट करते हैं, ए वन ए टू आप निकालना अगर सीखें तो कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ए वन कितना है, एक्स का गुणांक चार, ए टू कितना है, एक्स का गुणांक दो, बराबर नहीं है बी वन, वाई का गुणांक के, बी टू कितना है, यहाँ पे वाई का गुणांक दो, ये कट जाएगा दो, तिरछा तिरछी गुना कर देंगे, के बराबर नहीं है कैंची वाला गुना चार, कहीं पे दिया है बिल्कुल दिया रहेगा, option B is the right answer of question number seven. चलिए ऑप्शन बी आप निकाल चुके हैं इसका आंसर। काफी देखिए कितना आसान है ऑब्जेक्टिव में सॉल्व करना। अगर सोचिए इन सभी प्रश्नों का हम लोग पहले से अभ्यास करके जाते हैं एग्जाम में, और प्रश्न इसी टाइप का है, सिर्फ अंक यहाँ पे दो के जगह पे चार करे, चार के जगह पर छह करे, और हम लोग क्लास से बाहर नहीं है तो आसानी से हम पचास एक घंटा देकर आसानी से पचास ऑब्जेक्टिव प्रश्न पचास में पचास सही कर सकते हैं। तो इसके लिए सभी चैप्टर का क्लास आपको देखना होगा और इन प्रश्नों का बार बार अभ्यास करना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न आठ नंबर कह रहा है इसके कितने हल होंगे। ये नहीं पूछ रहा है कि एक्स वाई का मान बताइए, सीधे कह रहा है कितने, हाउ मेनी सॉल्यूशंस, इसके कितने हल होंगे, आठ नंबर प्रश्न में पूछा जा रहा है। तो कैसे बताएंगे, तो फिर कहिए सर समीकरण एक समीकरण दो दिया है, ए वन बटा ए टू का मान निकाले। चलिए जल्दी से निकाल के बता देंगे सभी विद्यार्थी, ए वन बटा ए टू कितना है, तो एक्स का दो, यहाँ पे एक्स के छह, अर्थात कि एक बटा में तीन। फिर क्या निकालेंगे, बी वन बटा में बी टू, तो बी वन बटा बी टू निकालते हैं तो वाई के गुणांक है तीन और यहाँ पे वाई का गुणांक है पांच, कटेगा नहीं। तो हमने क्या देखा यहाँ पे कि ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू, तो इस कंडीशन में आलेख रेखाएं प्रतिच्छेदी और अद्वितीय हल अर्थात कि यूनिक सॉल्यूशन होता है। अद्वितीय हल कहां पे दिया गया है, ऑप्शन सी और unique solution, option C is the right answer. आठ नंबर प्रश्न का ऑप्शन सी सही उत्तर हो गया। चलिए अगर ऐसे ही आप अभ्यास करके जाएंगे तो एग्जाम में किसी भी प्रश्न को सॉल्व करने में आपको दिक्कत नहीं होगा। नौ नंबर प्रश्न, अब तो ये तो बउवा टाइप प्रश्न है, करें आपसे कि यदि raikhik samikaran का yugm असंगत है तो उनकी आलेख रेखाएं, देखिए असंगत हैं। अब अब देखिए यहाँ पे कंडीशन, एक तो हुआ अपना प्रतिच्छेदी, मैं यहाँ पे फिर से आपको पिक्चर के माध्यम से समझाने का प्रयास करूं, ध्यान से समझेंगे, कोई कंफ्यूजन आपको नहीं रखना है। यहाँ पे देखिए एक तो हुआ अपना प्रतिच्छेदी, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हम लोग ऐसे में बना दिया तो ये अपना हो गया प्रतिच्छेदी। एक हो गया आपका संपाती, यहाँ पे देखिए अर्थात कि एक ही रेखा पर दोनों रेखा है तो ये संपाती आपको समझना है। एक हो गया अपना समानांतर, अर्थात कि दोनों अलग अलग है, ठीक है। अब आलेख रेखाएं प्रतिच्छेदी कब होता है, तो जब ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू, और इस कंडीशन में जब प्रतिच्छेदी होगा तो समीकरण yugm का एक हल होगा, जब संपाती होगा तो अनंत हल होगा, और जब इसमें कोई हल नहीं, शून्य हल हो जाएगा, कोई हल नहीं, जीरो हल, अर्थात कि हल की संख्या हम लोग बता रहे हैं तो कोई हल नहीं होगा। जब कोई हल नहीं होता है तभी समीकरण yugm असंगत होते हैं, ठीक है, तभी समीकरण yugm क्या होते हैं, असंगत। अब जब कोई हल नहीं हो रहा है तो कैसे सब रेखाएं आ रही है तो समानांतर, अर्थात कि जब भी समानांतर रेखा आएगा तो समीकरण का कोई हल नहीं होगा। कंडीशन क्या हो जाएगा, ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू। समीकरण yugm संगत होता तब क्या होता, तो आलेख रेखा नहीं तो प्रतिच्छेदी होती, नहीं तो संपाती होती। दोनों कंडीशन में प्रतिच्छेदी और संपाती में संगत होता है, ठीक है, इसमें भी संगत होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिलहाल ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे बढ़े, अगला प्रश्न करे इसके हल हैं। अब देखिए समीकरण yugm दिया है, करे इसका हल बताइए, ठीक है, मतलब इसका आंसर निकालिए, एक्स वाई का मान कितना होगा। जल्दी से मैं कितना प्रश्न आपको सिखा दिया, आप खुद से बनाने का प्रयास करके जल्दी से बताएंगे आंसर क्या होगा। और जो भी विद्यार्थी में कोई भी कंफ्यूजन रह गया तो उसको समझ लेंगे, मैं सॉल्व करके समझा दूं। जो विद्यार्थी समझ चुके हैं जल्दी से अभी कभी भी क्लास को देखकर आप पेन कॉपी लेकर सॉल्व कर दीजिए। अब देखिए इसमें हम लोग सीधे तीन से गुना करते हैं बराबर, आप कोई भी प्रतिस्थापन विधि से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। और इसमें किसी भी से गुना नहीं करेंगे, क्योंकि एक से गुना करेंगे तो उतना ही रहेगा, चार वाई बराबर बीस। अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको घटा दे रहे हैं, एक कैंसिल, छह चार कितना हो जाएगा दस वाई माइनस में है तो माइनस और माइनस बीस, माइनस से माइनस कैंसिल, वाई बराबर बीस बट्टा में दस, अर्थात कि वाई का मान आ गया दो। कहीं पे दिया है वाई का मान दो, तो देखिए आप देखिए यही मैं समझा रहा था, यहाँ पे भी दो है यहाँ पे भी दो है, तो सिर्फ वाई के आधार पे आप आंसर नहीं निकाल सकते हैं, तो फिर आपको वही करना होगा, putting the value of y in equation first और सेकंड। तो फर्स्ट में मैं रख दे रहा हूं एक्स और टू वाई बराबर जीरो, या एक्स बराबर माइनस है तो प्लस चार, तो x बराबर चार और y बराबर दो कहां पे है, ऑप्शन ए सही उत्तर आपका हो जाएगा दस नंबर प्रश्न का। चलिए उम्मीद कर रहा हूं अब ऐसे प्रश्न तो मैं जानता हूं आपसे एग्जाम में आएगा, आप कहेंगे बउआ टाइप प्रश्न गलत नहीं करेंगे। अब ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, ये भी बिहार बोर्ड हमेशा पूछते रहता है प्रश्न एग्जाम में। कह रहा है आपसे कि दो चर एक्स वाई में raikhik samikaran इतना के वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में कितने हल होंगे। कह रहा है कि एक समीकरण है A x plus B y plus c और इसका रियल नंबर का समुच्चय होना चाहिए। अब रियल नंबर में आप जानते हैं कि माइनस वाला परिमेय अपरिमेय सब आ जाता है, तो एक्स का मान कुछ रखेंगे वाई का मान कुछ आएगा, तो जितने भी समुच्चय हैं पूरा सेट है। इलेवेंथ में आप जाएंगे मैथ लेंगे तो पूरा पहला चैप्टर होता है सेट थ्योरी है, उसमें पूरा सेट वगैरह पढ़ना है कि सेट का मतलब क्या है, जो भी समुच्चय है, मतलब समझ लीजिए अभी सामान्य भाषा में कि रियल नंबर का जितना भी समूह है, तो एक्स का मान रखेंगे वाई का आएगा, वाई का रखेंगे एक्स का आएगा, तो इसके अनंत हम लोग हल निकाल सकते हैं, इसलिए इसमें से क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, अनंत ऑप्शन देता तो वही सही उत्तर कर देते। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए आपसे क्या कह रहा है कि raikhik samikaran yugm इतना के कितने हल होंगे, ये प्रश्न पूछ रहा है। अब कितने हल होंगे तो ए वन बटा ए टू निकालेंगे, कौन सा हल होगा तब समीकरण हल करते हैं, लेकिन नंबर पूछ रहा है तो नंबर के लिए हम लोग क्या करेंगे, सीधे सीधे आंसर ए वन बटा ए टू निकालते हैं। अब आप समझ चुके हैं ये समीकरण एक और ये समीकरण दो। चलिए जल्दी से बताएंगे ए वन बटा ए टू क्या होगा, तो जो समीकरण एक में एक्स का गुणांक और ए टू जो यहाँ पे एक का गुणांक अर्थात कि एक बटा दो, फिर बी वन बटा बी टू क्या होगा, तो कहेगा सर बी वन तो जो इसमें y का गुणांक है तीन और इसमें जो y का गुणांक है छह, अर्थात कि एक बट्टा दो। अब सी दोनों बराबर आ गया तो सी वन बट्टा सी टू, तो सी वन देखिए इसमें कितना है पांच और इसमें पंद्रह, कटाएंगे तो एक बट्टा तीन। तो हम कंडीशन हमको क्या मिल गया कि ए वन बट्टा ए टू बराबर है बी वन बट्टा बी टू, किंतु ए बराबर नहीं है सी वन बट्टा सी टू। तो अभी हम लोग चर्चा कर रहे थे कि आलेख रेखाएं क्या होगी, समानांतर, कोई हल नहीं होगा, ठीक है। तो समानांतर हो जाएंगे और कोई हल नहीं होगा इस कंडीशन में। तो यहां पे देखेंगे ऑप्शन, तो कोई हल नहीं यहां पे मिल गया, तो ऑप्शन डी सही उत्तर कर देंगे आपके बारह नंबर प्रश्न का। तो ऐसे ही आपको A one A two B one B two C one C two पे आंसर निकाल देना है। अब देखिए एक आसान टाइप प्रश्न आ गया, बउआ टाइप प्रश्न। कह रहे कि यदि रेखाएं समीकरण yugm संगत हैं, अर्थात रेखाओं के समीकरण यदि raikhik samikaran yugm संगत हैं तब उनके द्वारा निरूपित रेखाएं, तो मैं बताया कि संगत कब होता है, जब आलेख रेखाएं प्रतिच्छेदी हो और संपाती हो, तो इसका हल निकले, इसमें एक हल और इसमें कितना अनेक हल, अर्थात कि अनगिनत हल, और जैसे ही समानांतर होगा तो असंगत होगा। तो इस दोनों कंडीशन में संगत होता है raikhik samikaran yugm, तो ऑप्शन डी प्रतिच्छेदी या संपाती, ठीक है, दोनों में संगत होगा, भले ही आश्रित होता है एक में, लेकिन दोनों संगत होते हैं। और असंगत कब होगा, तो जब आलेख रेखाएं समानांतर होंगी, कोई हल नहीं होगा। तो चलिए उम्मीद कर रहा हूं समझ चुके हैं ये भी प्रश्न। अब आगे बढ़ जाते हैं चौदह नंबर प्रश्न। करें आपसे कि समीकरण निकाय इतना और इतना के आलेख दो सरल रेखाएं हैं, इसकी आलेख कैसी रेखाएं आएंगे। मैं बोला कि तीसरा नंबर चैप्टर से बस दो ही कॉन्सेप्ट जो शुरू में मैंने आपको दिखा दिया, समझा दिया, वही दो कॉन्सेप्ट से पूरा चैप्टर से ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पे बताइए कि इसकी आलेख रेखाएं कैसे होंगे। मैं आपसे पूछूं प्रश्न तो आप क्या करेंगे, कहेंगे सर इसको मान लेते हैं सबसे पहले समीकरण एक और इसको समीकरण दो, और ए वन बटा ए टू का मान निकालते हैं। चलिए आप निकाल कर बताएंगे कितना आ रहा है, तो एक्स का जो गुणांक है छह और ए टू में जो एक्स का गुणांक है तीन, अर्थात कि आ गया दो, देखिए कट गया, कितना आ गया दो। अब क्या निकाल लेते हैं, बी वन बटा बी टू निकाल लेते हैं। तो बी वन में देखिए वाई का गुणांक कितना है माइनस दो, और यहाँ पे वाई का गुणांक माइनस वन, ये भी कट जाएगा, दो आ जाएगा। अब चूंकि दोनों बराबर आ गया तो इसलिए सी वन बटा सी टू निकालना पड़ेगा। तो सी वन देखिए इसमें है नौ और इसमें है बारह, अगर तीन से कटाएं तो तीन बटा चार। फिर वही कंडीशन आ रहा है, हमने क्या देखा कि ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू, तो कंडीशन में आलेख रेखाएं समानांतर होती है और कोई हल नहीं होता है। तो देखिए समानांतर है, बिल्कुल है, ऑप्शन बी पे दिया गया है, यही सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन बी पे यहाँ पे दिया गया था समानांतर, तो यही सही उत्तर हो जाएगा। ये हमारा समीकरण दो था। पूरा प्रश्न आपके सामने है, नोट करते जाइए, अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न पंद्रह नंबर कह रहा है आपसे कि के के किस मान के लिए इसका अद्वितीय सॉल्यूशन है। तो इसका के का मान बताइए, अर्थात कि समीकरण का अगर अद्वितीय हल हो तब के का क्या मान रखेंगे तो अद्वितीय हल हो जाएगा। तो अद्वितीय हल के लिए कंडीशन क्या होता है, तो कहेगा सर ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बट्टा बी टू, तभी अद्वितीय हल होगा। ये समीकरण एक ऑब्जेक्टिव है तो प्रश्न पे ही सॉल्व करना है, ये समीकरण दो। अब ए वन तो इसमें जो x का गुणांक है के, और ए टू तो जो इसमें x का गुणांक है थ्री बराबर नहीं है। ये कंडीशन कहां से है, क्योंकि यहाँ पे दिया था अद्वितीय हल तो इसलिए कंडीशन फुलफिल कर रहा है। बी वन तो जो समीकरण यहाँ पे y का गुणांक है दो, और यहाँ पे बी टू जो y का गुणांक क्या है एक है। अब देखिए गुना भाग कर देंगे तो k बराबर तिरछा तिरछी गुना होगा, दो से एक में दो और तीन दूनी छह, k बराबर नहीं है सिक्स तभी अद्वितीय हल होगा। Option B is the right answer of question number fifteen. ये ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न सोलह नंबर। कुछ टाइप के और प्रश्न इस चैप्टर से, बस इसी टाइप के प्रश्न आते हैं, एक दो टाइप के प्रश्न लेकर क्लास को खत्म कर देंगे। और पहले और चैप्टर और पहले और दूसरे चैप्टर से भी हम लोग ऑब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा कर चुके हैं, ऐसे ही पंद्रह चैप्टर का क्लास आ जाएगा, इतना आप देख लेंगे, इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। सोलह नंबर प्रश्न, दो raikhik samikaran के लेखा चित्र समानांतर रेखाएं हैं तो हल की संख्या, समानांतर रेखाएं अर्थात कि ए वन बट्टा ए टू बराबर है बी वन बट्टा बी टू बराबर नहीं है सी वन बट्टा सी टू, आलेख रेखाएं समानांतर है, इनके कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं है मतलब हल की संख्या, मतलब समझ रहे हैं ना, कोई हल नहीं मतलब हल की संख्या जीरो, कितना है, कोई हल नहीं अर्थात हल की संख्या पूछ रहा है, एक है दो है क्या है जीरो है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा सोलह नंबर प्रश्न का। चलिए आलेख रेखाएं समानांतर है तो हल की संख्या यहां पे देखिए पूछ रहा है तो number of solution will be zero हो जाएगा, मतलब कोई हल नहीं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न कह रहा है कि ये दिया है, देखिए कितना आसान कर दिया, कह रहा है कि अनगिनत हल कब होंगे, तो अनगिनत हल कब होता है, जब रेखाएं संपाती होती है, और रेखाएं संपाती कब होती है, जब तीनों बराबर हो जाता है। तो यहां पे देखिए ऑप्शन डी पे दिया है, तो सीधे सीधे फार्मूला है, option D is the right answer. तो इस तरह मैंने इस चैप्टर से आपको सत्रह टाइप का प्रश्न करा दिया। इस सत्रह टाइप से बाहर इस चैप्टर से ज्यादा ऑब्जेक्टिव प्रश्न आते नहीं, यही सब प्रश्न आएगा दो हज़ार चौबीस के भी मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में। तो ये सत्रह टाइप के प्रश्न कॉपी में लिखकर बार बार अभ्यास कीजिएगा। और वहीं पे चैप्टर वन और दो से मैं काफी प्रश्न कराया हूं। चैप्टर वन से मुझे याद है लगभग लगभग हम लोग अंठावन साठ के लगभग लगभग प्रश्न की चर्चा किए थे, और उसी तरह चैप्टर दो से पचास साठ ऑब्जेक्टिव प्रश्न की चर्चा की। तो दो जिस चैप्टर का जिस रूप में महत्व है उसी रूप में हम लोग चर्चा कर रहे हैं, ताकि आपके पास लिमिटेड प्रश्न हो और इतना ही प्रश्न आप अभ्यास करके जाए तो एग्जाम में कोई प्रश्न आपसे गलत नहीं हो। ऐसे ही अगर आप चैप्टर चार की क्लास चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आप विशेष जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp GROUP से जुड़ सकते हैं। A r carrier point Telegram पे सर्च कीजिएगा या लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं, वहां से भी आप ज्वाइन हो सकते हैं, ताकि जो भी क्लास है या जो भी बिहार बोर्ड का अपडेट है वहां पे आपको प्रोवाइड करा दिया जाता है, तो वहां पे जरूर जुड़ जाइएगा। फिर अगले क्लास में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।